So hello guys, welcome back to my new video. So आज की वीडियो में हम बात करेंगे दो Amplifier जो कि Stranger का S P B four K amplifier होने वाला है, जो कि डुअल चैनल Amplifier है। और यहाँ पर हमारे पास है एक छोटा सा मिक्सर जो कि Stranger के तरफ से ही SM6 mixer है। इसमें आपको दो लेफ्ट और राइट का यहाँ पर आउटपुट मिल जाते हैं। और हम अगर Amplifier में देखेंगे तो हमें Amplifier में यहाँ पर दो Amplifier मिला करके हमें चार आउटपुट चाहिए। तो चार आउटपुट चाहिए, लेकिन हमें मिक्सर में मिल रहा है ओनली दो आउटपुट। तो हम कैसे Connection करेंगे इसका, इस वाले सोल्यूशन को हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ मैं ये भी बताने वाला हूँ कि बिना डिस्ट्रीब्यूटर के हम यहाँ पर दो नहीं तीन चार पाँच ऐसे कुछ Amplifier हम लगा सकते हैं बिना किसी यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर के। तो चलिए फिर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा एंड वीडियो को लाइक Share और चैनल को कर लीजिएगा Subscribe. तो चलिए फिर हम बात करते हैं इस वाले Connection के ऊपर, फुल डिटेल्स के ऊपर। फिलहाल हम बात करेंगे यहाँ पर Stranger S P B four K और SM6 mixer के बारे में, क्योंकि इसके ऊपर Comment आया था। और बात करें अगर आपके पास कोई और Amplifier है दूसरे ब्रांड का, डुअल चैनल Amplifier है, तो सेम ऐसा ही Connection आपको उस वाले Amplifier में अगर आप करेंगे तो भी आपका हो जाएगा। जैसे कि अगर आपके पास SM6 है या फिर UM6 है तो सेम मिक्सर है, या फिर दो आउटपुट का कोई भी मिक्सर है वो सेम आप यही वाला Connection आप कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को लास्ट तक देखिएगा एंड वीडियो को लाइक Share और चैनल को कर लीजिएगा Subscribe. यहाँ पर हमारा जो मिक्सर का मेन आउटपुट होता है लेफ्ट और राइट, तो लेफ्ट और राइट में हमें दो आउटपुट मिल जाते हैं। सिंपल सी हम Connection के बारे में बात करेंगे। स्पीकर आप जैसे भी Connection करते हैं वैसे आप Connection कर लेना। हम फिलहाल इसका मिक्सर और Amplifier का Connection हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं। सो यहाँ पर लेफ्ट और राइट का जो Connection रहेगा वो हम फर्स्ट वाले Amplifier में चैनल ए और चैनल बी में हम यहाँ पर इनपुट करेंगे। या तो आप एक्सएलआर में कर सकते हैं या फिर आप जैक पिन में कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो कि अनबैलेंस केबल बोला जाता है, ऐसे जैक टू जैक पिन भी बोला जा सकता है, मतलब बोला जाता है। तो यहाँ पर जैक टू जैक केबल से हम यहाँ पर इसको Connection करेंगे, जो कि चैनल ए चैनल बी दोनों में हम Connection कर देंगे। कुछ इस प्रकार से हमारा एक Amplifier का Connection कंप्लीट हो जाता है। मिक्सर में आपका दो आउटपुट मिलता है और दोनों आउटपुट हमारा चल गया फर्स्ट वाले Amplifier में। और दूसरे Amplifier में हमें जो Connection करेंगे वहीं जैक के बगल में जो आपको एक्सएलआर आपको सॉकेट देखने को मिल रहा है, वहीं से हम यहाँ पर इसका Connection करेंगे। सो यहाँ पर एक्सएलआर केबल हम लेंगे, मतलब एक्सएलआर टू जैक, जो कि आपका एक्सएलआर भी रहेगा तो वो रहेगा आपका मेल एक्सएलआर रहेगा, फीमेल एक्सएलआर का यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। आपको मेल एक्सएलआर लेना है और जैक, जो कि आप मेल एक्सएलआर लगाएंगे फर्स्ट वाले Amplifier में और दूसरे Amplifier के जैक पिन के ऑप्शन में डालेंगे। कुछ इस टाइप से आप यहाँ पर Connection कर सकते हैं। और यहाँ पर सेम ऐसा ही हम चैनल ए और चैनल बी दोनों में सेम ऐसे ही हम जैक टू एक्सएलआर कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से आपका दोनों Amplifier का Connection कंप्लीट हो जाएगा। वहीं अगर हम बात करते हैं और हमारे पास Amplifier है तो सेम ऐसा ही हम स्टेप बाय स्टेप Connection करते जाएंगे। यहाँ पर जितने Amplifier आपको लगाने हैं वो आप Amplifier लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छा साउंड आपको मिल जाएगा। लेकिन हाँ, ये भी होता है कि कभी-कभी ये लगता है कि दूसरे ब्रांड का जो Amplifier होता है और ऐसे ही हम जब Connection करते हैं, डेजी चेन इसे बोला जाता है, सो हम ऐसा डेजी चेन करते हैं amplifier to amplifier, amplifier to amplifier, तो हमें कभी-कभी ऐसा लगता है कि साउंड हमें कम लग रहा है। सो अगर आपके पास सभी ब्रांड का Amplifier, मतलब अलग-अलग ब्रांड के Amplifier हैं, तो आप फिर उसके अलावा फिर आप ये करिए कि आप डिस्ट्रीब्यूटर ले लीजिए। फ़िलहाल दो, दो तीन Amplifier के लिए आपको डिस्ट्रीब्यूटर लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सेम ऐसा ही आप Connection कर सकते हैं, काफ़ी इजी टू यूज़ है, आप काफ़ी अच्छे से इसको यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा वर्किंग भी करने वाला है। फिलहाल कुछ इस टाइप से ये Connection होता है। एक और Connection है जो कि अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसका Connection ये रहेगा, दूसरा Connection ये रहेगा सिंपल कि आपको जो आपका लेफ्ट और राइट का जो आपका मिक्सर का आउटपुट है उसको लेना है और आपको एक मेल एक्सएलआर और आपको एक जैक पिन वाला एक्सएलआर दो आपको चाहिए, मतलब कि male XLR to jack pin वाला दो केबल चाहिए, जिसमें कि हम Connection करेंगे यहाँ पर मिक्सर के लेफ्ट चैनल या फिर राइट चैनल, किसी भी चैनल से हम उठा करके और चैनल ए में हम इसको इनपुट कर देंगे या फिर चैनल बी में इनपुट कर देंगे, कोई भी चैनल में आप इनपुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर चैनल ए में हमने सपोज माना कि चैनल ए में हमने इनपुट कर दिया और सिंपली हम और एक male XLR to jack pin वाला एक केबल और लेंगे और यहाँ पर जो हमारे मिक्सर में एक और आउटपुट बच रहा है वहाँ से हम आउटपुट लेंगे, जो कि जैक पिन लगाएंगे मिक्सर में, और मिक्सर से then यहाँ पर हम मेल एक्सएलआर जो हमारा कोड रहेगा वो हम लगाएंगे चैनल ए वाले ऑप्शन में, यहाँ पर हमने इनपुट कर दिया। सो यहाँ पर चैनल ए दोनों Amplifier में हमारा यहाँ पर इनपुट जा रहा है। अब हमें चैनल बी में मतलब कि आपको यहाँ पर Connection करना है, तो उसका Connection ये रहेगा कि चैनल ए का जो जैक पिन है सेम वहीं से आपको दो केबल लेना है, जैक टू जैक केबल लेना है। तो जैक टू जैक केबल को आपको सिंपली चैनल ए में आपको इनपुट कर देना है और वहीं जैक वाला जो आपका ऑप्शन रहेगा चैनल बी में आपको इनपुट कर देना है। सो जैक टू जैक लगा देंगे तो आपको कुछ इस टाइप से अगर आप Connection करते हैं तो भी आपका Connection परफेक्ट होता है। आप ऐसे भी चला सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और ऐसे यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम भी नहीं आएगा। अगर आप दो Amplifier चलाते हैं तो इस टाइप से भी Connection कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रहेगा। आपका लेफ्ट चैनल में एक Amplifier हो गया और आपका राइट चैनल में दूसरा Amplifier हो गया। कुछ इस टाइप से भी आप Connection कर सकते हैं, जो कि आप डिस्प्ले में काफ़ी इजीली आप समझ सकते हैं। फिलहाल गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे Comment बॉक्स में बताइएगा एंड वीडियो को लाइक Share और चैनल को कर लीजिएगा Subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।